हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप अपने लिए एक बेहतरीन और PROFITABLE TRADING STRATEGY फाइंड कर सकते हैं। जो आज जो मैं आपको इस वीडियो में ट्रेडिंग स्ट्रेटजी बताने जा रहा हूं, इसका जो एक्यूरेसी लेवल होगा वो काफ़ी ज़्यादा हाई होगा। यानी यहाँ पे अगर आप रिस्क रिवॉर्ड को देखेंगे तो यहाँ पे आपको रिस्क रिवॉर्ड काफ़ी हद तक आपके फेवर में मिलता हुआ दिखेगा। और यहाँ पे आपको जो स्टॉप लॉस होगा वो काफ़ी छोटा सा स्टॉप लॉस होगा और जो हमारा टारगेट प्राइस होगा वो काफ़ी बिग टारगेट प्राइस होगा। इस तरीके से यहाँ पे आप एक PROFITABLE STRATEGY अपने लिए बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि हमारा ये PROFITABLE TRADING STRATEGY है क्या। तो यहाँ पे हम लोग चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये जो चार्ट है आईसीआईसीआई बैंक का डेली चार्ट है। अब यहाँ पे हम लोग डेली चार्ट का क्यों इस्तेमाल करें, क्योंकि यहाँ पे हमें चाहिए कैंडल में मैच्योरिटी, और कैंडल मैच्योरिटी हमें सिर्फ और सिर्फ डेली चार्ट में ही मिल पाता है। और हम यहाँ पे मैच्योर कैंडल क्यों खोज रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे हमें ट्रेडिंग स्ट्रेटजी चाहिए विथ हाई एक्यूरेसी, यानी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी चाहिए जो कि हमें प्रॉफिट बना के दे सके, PROFITABLE TRADING STRATEGY के ऊपर बात करें, इसलिए यहाँ पे हम डेली चार्ट पे आए हैं। अब इसके बेसिस पे आप फ्यूचर्स में ट्रेड कर सकते हैं, ऑप्शंस में ट्रेड कर सकते हैं, स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हैं, पोजिशनल ट्रेडिंग कर सकते हैं। इस तरह के ट्रेडिंग आप यहाँ पे इसके बेसिस पे कर सकते हैं। सिर्फ इंट्राडे और बीटीएसटी छोड़ के बाकी सारा ट्रेडिंग आप यहाँ पे आसानी से कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए ये हमारे लिए PROFITABLE TRADING STRATEGY कैसे है, यानी हाई एक्यूरेसी वाला ट्रेडिंग स्ट्रेटजी कैसे है। सबसे पहले देखिए यहाँ पे प्राइस आपका नीचे से ऊपर गया है और इस लेवल के करीब ये अपना हाई बनाया है और फिर यहाँ से प्राइस नीचे आया है, वापस से प्राइस के करीब आया है और इसको ब्रेक नहीं कर पाए। मतलब यहाँ पे हमारा एक रेसिस्टेंस जोन क्रिएट हो गया है इस पोर्शन से पहले। अब उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद थोड़े से प्राइस एक्शन को आपको ध्यान से समझना। प्राइस आपका नीचे आया है और ये जो व्हाइट लाइन आपका दिख रहा है ये आपका 50 डे मूविंग एवरेज, जिसको हम लोग शॉर्ट में 50 डीएमए बोलते हैं, यानी 50 दिन का मूविंग एवरेज। और 50 दिन का मूविंग एवरेज का मतलब है कि वन मंथ में कितना ट्रेडिंग सेशंस होता है, ऑलमोस्ट आपका 20 करीब ट्रेडिंग सेशंस होता है। मतलब ये आपका लगभग ये आपका ढाई महीने में जो भी ट्रेडिंग सेशंस आता है उसका मूविंग एवरेज है ये। तो अब यहाँ पे देखिए प्राइस क्या कर रहा है, प्राइस इसको एज ए सपोर्ट के रूप में यूज कर रहा है। पहला काम क्या कर रहा है कि देख सकते हैं जो भी कैंडल का लोएस्ट पॉइंट है इसको टच कर रहा है, उसको ब्रेक करके नीचे नहीं गया है। That means तो पहला पॉइंट ये है कि जो 50 डीएम है वो हमारा क्या काम कर रहा है, वो हमारा एज अ सपोर्ट लेवल यहाँ पे बन गया है।
दूसरा चीज, जैसे ही 50 डीएमए को इसने सपोर्ट बनाया है, यहाँ पे प्राइस में हमें एक बिल्डअप भी देखने को मिल गया, यानी प्राइस आपका एक सिस्टमैटिक तरीके से रेंज बाउंड मूव दिखा रहा है। अब यहाँ पे जो बिल्डअप बना है, इस बिल्डअप के बेसिस पे जो ब्रेकआउट आएगा या फिर ब्रेकडाउन आएगा वो अभी हमें नहीं पता, वही यहाँ पे हमें फाइंड करना है कि इसके बाद प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ जाएगा या फिर नीचे साइड की तरफ जाएगा। कई बार इसका भी हमें काफी हद तक आइडिया मिल जाता है। तो दो चीज हुआ, सबसे पहले 50 डीएमए को इसने सपोर्ट के रूप में बनाया और उसके बाद प्राइस आपका एक रेंज में मूव करने लग गया है, यानी एक आपका सिस्टमैटिक रेंज में इस तरह का रेंज बाउंड मूव नहीं है, एक आपका सिस्टमैटिक रेंज बाउंड मूव दिखाया है। वो कैसा है वो यहाँ पे हम देखते हैं। तो अगर हम इसके लोएस्ट पॉइंट को देखें तो पहला लो आपका यहाँ पे बना है, दूसरा लो यहाँ बना, यानी पहला लो से ऊपर दूसरा लो बना, that means तो यहाँ पे हायर लो का फॉर्मेशन हो रहा है। और एट द सेम टाइम अगर आप यहाँ पे हाई को देखें तो पहला हाई यहाँ पे, दूसरा हाई इससे ऊपर, तीसरा हाई भी इससे ऊपर, चौथा हाई इससे ऊपर, मतलब यहाँ पे हायर हाई का भी फॉर्मेशन हो रहा है। तो अगर आपको कहीं भी हायर हाई और हायर लो का फॉर्मेशन दिखे, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि प्राइस आपका क्लियर कट क्या दिखा रहा है, यहाँ पे आपको अप ट्रेंड का हिंट दे रहा है, यानी मार्केट का जो ट्रेंड क्या है वो अप ट्रेंड है, यानी अप ट्रेंड में ये सिस्टमेटिक आपका एक रेंज पकड़ के चल रहा है। यानी जब यहाँ पे हमें अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है तो ब्रेकआउट किधर देगा, इसके चांसेस क्या है? ब्रेकआउट जो भी देगा उसके प्रोबेबिलिटी क्या है कि ब्रेकआउट यहाँ पे हमें अप साइड की तरफ देखने को मिलेगा। इसका हिंट हमें कहाँ से मिला, जो हायर हाई और हायर लो पैटर्न हमने आइडेंटिफाई किया उसके बेसिस पे यहाँ पे हमें ये पता चल गया कि अप साइड हमें ऊपर साइड की तरफ देगा, तो इसलिए यहाँ पे हम अप साइड की तरफ ब्रेकआउट के लिए तैयार रहेंगे। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमें अप साइड की तरफ ब्रेकआउट देखने को मिला है। अब एंट्री कहाँ पे लेना है, अब बहुत सारे लोग यहाँ पे एंट्री कर लेते हैं, यहाँ पे भी आप एंट्री ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको हाई एक्यूरेसी नहीं मिलेगा। यहाँ पे आप नॉर्मल एक्यूरेसी के साथ ट्रेड कर सकते हैं, यहाँ पे आप एंट्री ले सकते हैं। अगर आपको हाई एक्यूरेसी वाला एंट्री चाहिए तो थोड़ा सा आपको इंतजार करना पड़ेगा, फिर प्राइस आपका ऊपर गया और जब दोबारा इस लाइन को टच करेगा तब यहाँ पे हम क्या लेंगे, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे और ये होगा आपका हाई एक्यूरेसी वाला। अब ये हाई एक्यूरेसी वाला क्यों होगा ये भी समझना है। यहाँ पे ये जो लेवल था ये आपका रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा था, प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, रेजिस्टेंस को किसमें कन्वर्ट कर दिया, रेजिस्टेंस आपका सपोर्ट में बन गया। अब वापस से ऊपर गया और नीचे आया, अब इस सपोर्ट लेवल को ये ब्रेक नहीं किया, इस सपोर्ट लेवल को ये रिस्पेक्ट किया और यहाँ से फिर ये अप साइड की तरफ जाने लग गया। यानी यहाँ पे ये सपोर्ट लेवल काफी स्ट्रांग बन चुका है। तो क्या करेंगे, इस सपोर्ट लेवल से थोड़ा सा नीचे हम क्या करेंगे, एसएल रख देंगे और इस लेवल के आसपास जब प्राइस ऊपर जाने लगे हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे और यहाँ पे जो भी हमारा स्टॉप लॉस है उससे तीन गुना ज्यादा हम अपना क्या रख सकते हैं, टारगेट प्राइस हमें क्लियर कट रख सकते हैं। इस तरीके से हमारा जो रिस्क रिवॉर्ड हो जाएगा वो वन इज टू थ्री होगा।
यानी अगर मुझे यहाँ पे 10 पॉइंट का स्टॉप लॉस है तो 30 पॉइंट का टारगेट प्राइस रख सकते हैं। इस तरीके से आप यहाँ पे इसके बेसिस पे ट्रेड ले सकते हैं। अब यहाँ पे एक चीज आपको गलती से भी नहीं करना, जैसे यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिलता है, कोई एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल टूटता है तो हमें अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपको फोमो में नहीं पड़ना, यानी फियर ऑफ मिसिंग आउट के चक्कर में नहीं पड़ना है। कई बार क्या होते हैं कि प्राइस यहाँ तक आ गया, यहाँ तक आ गया, अब आपको लगने लगता है कि वापस नहीं आएगा, हम यहाँ पे प्रॉफिट अपॉर्चुनिटी मिस कर देंगे और हम यहीं पे एंट्री ले लेते हैं। अब जो लोग इस लेवल के करीब एंट्री लेंगे, वो जो इतना पॉइंट है वो यहाँ पे मिस कर दिए, आपको यहाँ पे एंट्री मिल रहा है लेकिन आपने काफी ऊपर एंट्री ले लिया, यानी अच्छा खासा आपने प्रॉफिट वाला हिस्सा आपने छोड़ दिया और आपका रिस्क भी काफी ज्यादा होगा। अगर आपने इस लेवल या इस लेवल पे एंट्री लिया तो एसएल आपका लगभग इसी के आसपास होगा। तो देख सकते हैं एसएल काफी बिग हो गया और कितना भी आप करोगे तो जितना एसएल है उतना टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हो, उससे ज्यादा टारगेट प्राइस नहीं होगा। तो इसलिए हमें क्या करना है, यहाँ पे एक्यूरेसी लेवल को आप इस तरीके से इंक्रीज कर सकते हैं। ब्रेकआउट के जस्ट बाद आप एंट्री मत लीजिए। और यहाँ पे एक और फायदा होगा, कई बार फॉल्स ब्रेकआउट भी आता है तो उसके बेसिस पे जो लोग इसके जगह पे एंट्री लेते हैं वो यहाँ पे TRAP में भी फंस सकते हैं। लेकिन आप यहाँ पे दोबारा पुल बैक में एंट्री ले रहे हैं तो यहाँ पे इस तरह के TRAP को आप अवॉइड कर सकते हैं। इसलिए बोल रहा है कि यहाँ पे हाई एक्यूरेसी है, ये आपका PROFITABLE TRADING STRATEGY है। अब देखिए यहीं पे काम खत्म नहीं हुआ, प्राइस इसके बाद अच्छा खासा अपसाइड मूव दिखाया, फिर प्राइस नीचे आया। अब यहाँ पे क्या किया, ये जो आपका सपोर्ट लेवल था इसको ब्रेक करके नीचे आ गया, लेकिन नीचे ज्यादा देर तक रुका नहीं है, वापस से यहाँ पे ऊपर आ गया। तो यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, तो इसको हम लोग छोड़ देते हैं। उसके बाद देखिए एक और बार इस लेवल को टच किया है और इसको रिस्पेक्ट किया है और यहीं से फिर प्राइस आपका ऊपर जाने लग गया। अब आपका प्राइस जितनी बार भी इस सपोर्ट लेवल को टच करेगा, यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, एंट्री ले सकते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास एक रेफरेंस पॉइंट भी बन गया, इसको हम एज ए स्टॉप लॉस के रूप में काउंट कर सकते हैं और जितना एसएल है उसके तीन गुना टारगेट प्राइस के लिए यहाँ पे हम आसानी से जा सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे मौका दिया, यहाँ पे भी आपको मौका दिया, यानी यहाँ पे हमने क्या फाइंड किया, सिंगल आपका रेजिस्टेंस लेवल था जो कि सपोर्ट में कन्वर्ट हुआ। अब इसके बेसिस पे हमें कितना प्रॉफिटेबल ट्रेड मिला, कितना हाई एक्यूरेसी वाला ट्रेड मिला। पहला यहाँ पे मिला, इसको हम छोड़ देते हैं, दूसरा, तीसरा, तीन ट्रेड हम ले सकते हैं जो कि हमें अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दे रहा है। तो यहाँ पे आपने देखा कि किस तरीके से हमने यहाँ पे पुल बैक यानी डबल कंफर्मेशन करते हुए हमने एंट्री लिया। सिमिलरली आप यहाँ पे इसको ब्रेकडाउन में भी कर सकते हैं। अगर हमें ब्रेकडाउन देखने को मिला है तो जैसे ब्रेकडाउन देखने को मिला वहां पे हमें एंट्री नहीं लेना, वहां पे हमें थोड़ा सा वेट करना। जब प्राइस आपका वापस से इस लेवल करीब आए, यानी यहाँ पे क्या है, ये सपोर्ट लेवल है, सपोर्ट लेवल को ब्रेक करके वो रेजिस्टेंस के रूप में बनाएगा और जब वापस से रेजिस्टेंस के करीब आएगा और ये रेजिस्टेंस को रिस्पेक्ट करेगा तब जाके क्या करेंगे, प्राइस नीचे आने लगेगा, तब जाके यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं, जहां पे आपका एक्यूरेसी काफी ज्यादा हाई होगा और ये आपका रियली में PROFITABLE TRADING STRATEGY होगा, जिसका एक्यूरेसी लेवल आप बोल सकते हैं कि लगभग आपका 80% टू 90% के करीब हो जाएगा।
तो उम्मीद करते हैं कि जो कॉन्सेप्ट हम इस वीडियो में आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं वो यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे हम आगे कोशिश करेंगे इसके बेसिस पे हम लाइव मार्केट में भी ट्रेड आपके लिए लेके आए, तो वो भी बहुत जल्दी हम लेके आएंगे। लेकिन इसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो that's all friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।